नीतीश कुमार के परिवारवाद वाले बयान पर घेरते हुए राष्ट्रीय जनता दल की महिला प्रकोष्ठ की प्रदेश अध्यक्ष रितु जायसवाल ने नीतीश कुमार को धो दिया है और सिर्फ धोया ही नहीं है, बल्कि ये तक कह दिया है कि नीतीश कुमार का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। उसके अलावे रितु जायसवाल ये तक कह देती है कि उनकी याददाश्त जो है सिर्फ खराब ही नहीं हुई है, बल्कि जर्जर हो गई है। अब पूरा माजरा क्या है और क्यों रितु जायसवाल नीतीश कुमार को घेर रही है और क्या-क्या कहती है, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। रुपौली में होने वाले विधानसभा उपचुनाव को लेकर के रितु जायसवाल जो है राजद के प्रत्याशी बीमा भारती के समर्थन में एक जनसभा को संबोधित करने गई थी और फिर नीतीश कुमार के उस बयान पर घेर लेती है उनको, जिसमें लालू यादव पर निशाना साधते हुए नीतीश कुमार ने कहा था कि इतना बच्चा पैदा कर लिए हैं, कोई करता है क्या। नीतीश कुमार को घेरते हुए रितु जायसवाल कहती हैं कि नीतीश कुमार का याददाश्त जो है वो खराब ही नहीं हुआ है, बल्कि जर्जर हो गया है। उनको बिल्कुल भी याद नहीं है कि समस्तीपुर की सांसद शांभवी चौधरी जो है वो किस परिवारवाद से आती है। उसके अलावे वो कहती है कि विवेक ठाकुर के बारे में वो कुछ नहीं बोलते हैं, नवादा के जो सांसद हैं। उसके बाद वो कहती है कि जमुई के सांसद चिराग पासवान के जीजा हैं, इस बात पर भी वो कुछ नहीं बोलते हैं। मधुबनी के सांसद अशोक यादव जो है वो पूर्व केंद्रीय मंत्री हुक्मदेव यादव के बेटे हैं, ये भी उनको याद नहीं है। उनको सिर्फ विपक्ष का परिवारवाद दिखाई देता है और सिर्फ वही दिखाई देता है, वही बोलते हैं जो उनके चाटुकार उनसे लिखवाते हैं। आगे इस बात पर कहती है कि नीतीश कुमार लिखा हुआ भाषण पढ़ते हैं और वो वही लिखते हैं जो उनके चाटुकार उनको बताते हैं, जो उनसे वो लिखवाते हैं। उनकी मानसिक स्थिति जो है वो सही नहीं है और इसका इस बात से पता लगाया जा सकता है कि लालू प्रसाद यादव के अधिक बच्चे पैदा करने की बात जो है वो हर बार करते आए हैं। अब रितु जायसवाल जिस तरीके से नीतीश कुमार पर हमला बोल रही हैं, जिस तरीके से नीतीश कुमार के खिलाफ धागा खोल दी है, उसे नीतीश कुमार सकते में आ जाएंगे। आगे रितु जायसवाल ये तक कह देती है कि उनको लालू प्रसाद यादव के बेटों और बेटियों की याद इसलिए आ जाती है क्योंकि उनके नौ बेटे लायक लायक बेटे बेटी लायक हो गए और नीतीश कुमार का इकलौता बेटा जो है वो लायक नहीं हुआ। इस बात पर भी रितु जायसवाल घेर लेती हैं और फिर नीतीश कुमार को लेकर के जम के निशाने साधती हैं, उनके परिवारवाद वाले बयान पर खूब घेरती हैं और उसके बाद उनको ये तक याद दिलाती है कि शांभवी चौधरी का उनको याद नहीं आता है, जो जो उनके दल के एक मंत्री की बेटी है, और कई सांसदों का नाम लेकर के नीतीश कुमार को घेर लेती हैं कि उनके जनता दल यूनाइटेड में ही परिवारवाद है, कई नेता के बेटे बेटी जो है संसद पहुंचे हैं उनके परिवारवाद के कारण, और नीतीश कुमार सिर्फ लालू प्रसाद यादव को घेर रहे हैं, सिर्फ लालू प्रसाद यादव की बात करते हैं परिवारवाद पर। आप सोचिए कि रितु जायसवाल किस तरीके से हमला करती हैं और किस तरीके से नीतीश कुमार का जो बयान था परिवारवाद को लेकर के उस पर हमला कर देती हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि रितु जायसवाल ने जो बातें कही हैं उसमें कितनी सच्चाई है, और आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से रितु जायसवाल नीतीश कुमार पर हमला बोल रही थी वो सही है कि नहीं? अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।